अस्सलाम वालेकुम, माई किचन माई लाइफ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम बना रहे हैं मटर कीमा। मटर कीमा बनाने के लिए जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो मैं आपको बताती जाऊँ। हम लोगों ने आधा किलो चिकन का कीमा लिया है, साथ में हम लोगों ने तकरीबन आधा किलो मटर लिए थे जो हम लोगों ने बॉयल कर ली हैं। आप चाहें तो ना पहले उबालें, मैंने अपनी आसानी के लिए उबाली हैं, ठीक है। दो बड़े साइज़ के प्याज हम लोगों ने काटे हैं, दो टमाटर लिए, वन टेबल स्पून हम लोगों ने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है, हाफ़ टी स्पून साथ में नमक है, दो तीन हरी मिर्ची हम लोगों ने बारीक बारीक काटी हुई हैं, दो टीस्पून साथ में लाल मिर्च, एक टीस्पून हल्दी, एक टीस्पून सूखा धनिया कुटा हुआ है, साथ में हम लोग एक टीस्पून ज़ीरा लेंगे। एक कढ़ाई में हम लोग कुकिंग ऑयल डालेंगे। ऑयल तकरीबन मैंने हाफ़ कप लिया है। जैसे ये गर्म होगा इसमें हम लोग कटे हुए प्याज डालेंगे, जो दो बड़े साइज़ के प्याज हम लोगों ने काटे थे। अब इसको अच्छी तरह ब्राउन करते हैं। कलर डार्क ब्राउन नहीं होना चाहिए, लाइट ब्राउन होना चाहिए। जैसे ही हो जाएगा उसमें हम लोग कीमा डालेंगे। देखिए जैसे कलर चेंज हुए हम लोगों ने कीमा डाल दिया। अब इसको अच्छी तरह फ्राई करते हैं हम लोग, कीमा ताकि गल जाए। ये चिकन का कीमा है तो जल्दी गल जाएगा, ज़्यादा टाइम नहीं लेता है ये। अदरक लहसुन का पेस्ट साथ ही हम लोगों ने डाल दिया है। देखिए चिकन का कलर यहाँ पे चेंज हो चुका है। तो अब इसमें हम कटा हुआ टमाटर डालेंगे। इसको भी साथ में ही हम लोग अच्छी तरह पकाते रहेंगे थोड़ी देर के लिए। सारे मसाला जात हम लोगों ने डाल दिए हैं जो आपको मैंने पहले ही बता दिए थे। इसमें हल्दी है, नमक है, सूखा धनिया, हरी मिर्च, लाल मिर्च, ज़ीरा वगैरह सब है। इसको अच्छी तरह फ्राई करेंगे। ये देखिए मैं अच्छी तरह उनको भून रही हूँ ताकि कोई भी कच्चापन ना रह जाए मसालों में। तकरीबन यहाँ पे हमारा सारा कीमा भून चुका है। तो अब इसमें उबले हुए मटर डाल देंगे। ये देखिए इनको ज़्यादा में पानी वगैरह डालने की तो ज़रूरत नहीं है, ये पहले ही गले हुए हैं। मैंने आपको बताया था हम लोगों ने पहले ही उबाल के रख लिए थे। दो तीन मिनट के लिए इसको भूनेंगे। जैसे ही अच्छी तरह भुन गया तो ऑयल छोड़ना स्टार्ट कर दिया सालन ने। अब इसको डिश आउट कर लेते हैं हम लोग। माशाल्लाह अल्लाह की शान, कितना मज़ेदार मटर कीमा हमारा रेडी हो चुका है। आप भी इसको लाजमी ट्राई कीजिएगा। कल मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।